बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Zofya vlogs. आज की अपनी इस प्यारी सी वीडियो का आगाज़ करते हैं जी प्यारी सी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें, अल्लाह ताला आप सबके खानों में बरकत दें और जो लोग बीमार हैं अल्लाह ताला उनको सेहत कामला नसीब करें, आमीन। तो जी आज की हम अपनी इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाले हैं chana chaat rolls और ये chana chaat rolls किस तरीके से तैयार किए जाते हैं, चलिए चल के देखते हैं और अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। यहाँ पर हमारे पास है चने की दाल, यहाँ पर हमारे पास है मटर के दाने, यहाँ पर हमारे पास है मूंग की दाल, ये ग्रीन कलर की है, यहाँ पर हमारे पास है आलू, इधर हमारे पास है जी गाजर, इधर हमारे पास है धनिया, यहाँ पर हमारे पास है टमाटर और इधर हमारे पास है सुरख मिर्च है और रेड मिर्च है और साथ में हमारे पास धनिया है। तो ये सारे हमारे इंग्रेडिएंट्स हैं। इसमें चने की दाल और मटर और साथ में जो मूंग की दाल है ग्रीन कलर की और आलू जो हैं वो हमने बॉयल कर लिए हुए हैं। तो इधर जी हमने सबसे पहले अब लेना है <clears throat> एक किसी भी छलनी की मदद से आप इन सबको हल्का हल्का सा बस हमने फ्राई करना है। तो इस तरह ज़रा इजी फ्राई हो जाएगा, एक जगह पे इकट्ठे रहेंगे। तो फ्लेम आपने लो रखना है और इन सबको आपने बारी बारी फ्राई कर लेना है। और जब आप मटर को फ्राई कर रहे हो तो आपको एक बात बता दूं कि प्लीज़ चूल्हे को बंद कर दीजिएगा और ज़रा दूर रहिएगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा उछलते हैं और उछल के फिर आपके हाथ पे फेस पे आके गिर सकते हैं। तो यहाँ पर जी सारे ये हमारे जो मटेरियल है वो सारा फ्राई हो चुका है। चने की दाल फ्राई हो चुकी है, मूंग की दाल, आलू और साथ में हमारे मटर फ्राई हो चुके हैं। इधर हमारे पास जी ये हमारी कद्दूकश कद्दूकश की हुई गाजरें हैं और ये हमारे पास दूसरा मटेरियल हमारे आलू हैं और साथ में हमारे पास यहाँ पर है समोसा पट्टी। तो अब सबसे पहले आपने आलूओं को ऐड करना है, फिर आपने ऐड कर देने हैं इसमें मटर जिनको हमने फ्राई कर लिया था। उसके बाद फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे चने की दाल, ये भी हमारे पास फ्राई थी। उसके बाद फिर हम मूंग की दाल इसके अंदर ऐड करेंगे, ग्रीन कलर की मूंग की दाल है वो भी फ्राइड थी, थोड़ी सी क्रिस्पीनेस आ जाएगी। और साथ में अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे टमाटर जिनको हमने चॉप कर लिया और फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे धनिया जो भी वो भी चॉप किया हुआ है। और उसके बाद फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे गाजरें, और गाजरें यहाँ पर कद्दूकश की हुई हैं। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे इमली की चटनी वन टेबल स्पून और फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे प्याज, वो भी चॉप किया हुआ है अच्छी तरह से। सब चीज़ों को आपने मिक्स कर लेना है। आप इमली की चटनी की जगह गार्लिक चिली सॉस यूज़ कर सकते हैं, रेड चिली सॉस यूज़ कर सकते हैं, जो आपको इजी लगे, इजीली अवेलेबल है। अब हमने इसके अंदर डाली जी काली मिर्च, सुरख मिर्च और साथ में गया ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर और फिर इसके अंदर हम ऐड करें हैं chaat masala, क्योंकि ये chana chaat rolls हैं तो इसलिए। और हम इसको फिर से अच्छी तरह से ज़रा मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद अगर आपको इसमें लगे कि हल्का हल्का सा पानी है तो हमने यहाँ पर ऐड किया इसमें आटा। तो आटा ऐड करने का ये फ़ायदा हो जाता है कि अंदर जो हल्का हल्का सा पानी होता है, जैसे प्याज है वो पानी छोड़ सकता है, तो वो आटा सारा उसको अब्जॉर्ब कर लेगा।
और फिर से हम इसको अच्छी तरह से ज़रा मिक्स कर लेंगे ताकि इसके अंदर थोड़ा भी पानी ना रहे। अच्छा जी, यहाँ पर हमारे पास है समोसा पट्टी या रोल पट्टी, और ये रोल पट्टी बहुत ज़्यादा बारीक, बहुत ही ज़्यादा जो है ना बारीक सी होनी चाहिए ताकि जब हम जिस तरह हम पापड़ी चाट खाते हैं तो पापड़ी भी बहुत बारीक सी हो तो वो अच्छी लगती है। तो अब हम इसको रोल कर लेंगे जस्ट लाइक एन एनवेल्प, और इसके साइड्स पे हम लगा देंगे जो हमने मैदे का मिक्सचर रेडी किया हुआ था। और ये हमारा एक रोल रेडी हो गया है। इसके कॉर्नर्स को भी अच्छी तरह से आपने वाइंड अप कर लेना है और इसी तरह दूसरा रोल भी हम रेडी कर लेंगे। इस तरह बाकी के सारे रोल्स जो हैं वो हम रेडी कर लेंगे। तो रेडी करके फिर आपको दिखाते हैं जी। तो यहाँ पर हमारे सारे रोल्स जो हैं वो रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कि ये जो रोल पट्टी है वो कितनी पतली सी है और इतनी ही पतली होनी चाहिए। तो जी आपने ऑयल को पहले गरम गरम कर लेना है और उसके बाद जो आपका फ्लेम हो वो बहुत ज़्यादा लो हो, क्योंकि अंदर का सारा मटेरियल पका हुआ है, बॉइल्ड है। सिर्फ आपने ऊपर की कवरिंग को थोड़ा सा ब्राउन सा कलर देना है। और इनका जो फ्राइंग टाइम है वो है तकरीबन तकरीबन फाइव टू टेन मिनट्स। और वन बाय वन आप इस इन रोल्स को इस तरह से आप फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के बाद अब आपको इसको डिश आउट करके दिखाते हैं कि ये कैसे लग रहे हैं। तो यहाँ पर जी हमारे पास इमली की चटनी है और ये हमारे छोटे छोटे पैकेट्स हैं हमारी chana chaat के। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। इस रेसिपी को, इस chana chaat रोल की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और साथ ही साथ अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा, इस रेसिपी को एंजॉय कीजिएगा। Thank you so much for watching और हमें अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह ताला आप सब पर अपना करम, अपनी रहमतें करे और अल्लाह ताला आप सबको दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबियाँ और खुशियाँ दे। आमीन सुम आमीन। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।